बॉलिवुर्ड इंडस्ट्री में यूं तो ऐसे कई अभिनेता रहे हैं जो अपनी फिल्मों से ज्यादा अपने लव रिलेशन्शिप को लेकर सुर्खियों का हिस्सा बने रहते हैं उन्हीं में से एक नाम आता है बॉलिवुर्ड के सिंगम यानि की अभिनेता अजय नहीं है जिसके बारे में अजय देवगन ने कभी भी खुलकर बात नहीं की तो दिया सब्सक्राइबर्स आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको अजय देवगन के उन्हीं कुछ सीग्रिट लव अफेर्स के बारे में बताने वाले हैं तो चलिए जानते हैं कि आखिर कौन हैं वो अभिनेत्रियां जिनके साथ अजय देवगन का सीक्रिट लव रिलेशन्शिप रहा नमबर वन रवीना टंडन इस लिस्ट में सबसे पहला नाम आता है रवीना टंडन का जिनके साथ अजय देवगन का लव अफेर रहा है और वो भी सीक्रिट क्यूंकि इस लव रि रिलेशन्शिप में है जहां रवीना टंडन उनके साथ इतनी ज्यादा दीवानी हो गई थी कि वो उनसे शादी तक करना चाहते थी लेकिन अजय देवगन उनके इस प्यार में कभी भी सीरियस नहीं थे दरसल इन दोनों का प्यार इनकी फिल्मों में काम करने के दौरान की थी और अजय देवगन ने इस बात से इंकार कर दिया था और इस बात को सुनने के बाद रवीना टंडन ने सीव साइड करने की भी कोशिश की थी और रवीना ने खुद इस बारे में एक इंटर्व्यू के दौरान बात की है बॉलिवर की गौजे सदाकारा करिश्मा कपूर के साथ भी अजय देवगन का सीक्रिट रिलेशनशिप रहा है जहां दोनोंने कई फिल्मों में एक साथ काम किया था और फिल्मों के दोरान ही दोनों के प्यार की शिरुआत हुई थी लेकिन अचानक ही करिश्मा कपूर ने ये देखा कि अजय देवगन उन्हें सिर्फ चीट कर रहे हैं जहां उन्होंने एक बार अजय देवगन को किसी लड़की के साथ भी देख लिया था जिसके बाद उन्हें लगा कि वो उन्हें चीट कर रहे हैं इसके बाद उन्होंने अजय देवगन से अपना रिष्टा ख आदी के बात की है जहां फिल्म Once Upon a Time in Mumbai में काम करने के दोरान दोनों के बीच नजदी किया देखी गई थी और यहीं से दोनों के प्यार की शुरुआत भी हुई लेकिन काजोल को भी जब इस बात का पता चला तो उन्होंने अजय देवगन को ये तक कह डाला कि अगर किसी के प्यार में पड़े तो वो उनसे हाथ दू लेंगे जहां उन्होंने इन सभी चीजों को देखते हुए अपने बच्चों और पत्नी को चुना और कंगना रनौत को वक्त के साथ छोड़ दिया बॉलिवर की आदाकारा काजोल असल लाइफ में अजय देवगन की वाइफ है जिन्होंने साल 1991 में एक दूसरे से शादी की थी जहां दोनों ने एक दूसरे को काफी समय तक डेट किया जिसके बाद दोनों शादी के बंधन में बन गए थे जहां आज भी दोनों अपनी शा आदी में तब्दील हो गया और आज इनका नाम बॉलिवर के बेस्ट कपल में लिया जाता है इन दोनों के बीच आज भी उतना ही प्यार देखने को मिलता है जो कई सालों पहले इन दोनों को पहली नजर में हुआ था तो दोस्तों आपको अजे देवगन के इन सीक्रिट लव अफेर्स के बारे में जान कर कैसा लगा साथ ही आप हमें कमेंट करके ये भी बताएं कि आपको इनके साथ किस अभी नेत्री की जोड़ी सबसे अच्छी लगती और बॉलिवुड इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी ही तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले